लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए T V one India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। एक तरफ जहां राज्य सरकार लोगों को कोरोना से बचाने के प्रयास में जुटी है, वहीं नवी मुंबई मनपा के डॉक्टर हैं कि मरीजों की जान लेने पर आमादा हैं। ताजा मामला वाशी के कोविड केयर सेंटर का है, जहां के डॉक्टर माने, घोलप और यादव को रेखा येल्ले नामक एक महिला की मौत का जिम्मेदार बताते हुए उनके खिलाफ हत्या का मामला दर्ज करने की मांग की गई है। भारतीय मराठा महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष Bansi Doke ने आयुक्त को निवेदन देकर कोविड केयर सेंटर के इन डॉक्टरों पर सख्त कार्रवाई करने और कोविड सेंटर में होने वाली ऐसी मनमानी रोकने की अपील की है। देखिए रिपोर्ट।
यहाँ के जो लोकल डॉक्टर्स हैं, अगर किसी की जान लेते हैं तो उनके ऊपर मनुष्यवध का गुनाह दाखिल होना चाहिए।
बोल रहे हैं हमारा चौदह आदमी कोई नहीं है, तो हम लोग यहाँ इसको मम्मी को लेके कहाँ जाएंगे? तो भी इनको तीन दिन सताया गया।
के नाम हमने लिए, उन डॉक्टरों के ऊपर अगर कार्रवाई नहीं होगी तो हमारा भारतीय मराठा महासंघ रास्ते पे आएगा और एक बड़ा आंदोलन छेड़ेगा।
नवी मुंबई का यही वो जंबो कोविड केयर सेंटर है जहां के तीन डॉक्टरों की मनमानी ने रेखा येल्ले नामक महिला की जान ले ली है। हफ्ते भर पहले रेखा येल्ले को उनकी संक्रमित बेटी अंकिता के साथ वाशी के इसी कोविड सेंटर में भर्ती कराया गया था। इनका बेटा दीपेश कोपरखैरने कोविड सेंटर में भर्ती था, यानी घर के सभी तीनों सदस्य कोविड सेंटर में दाखिल थे। बताया जा रहा है कि ऐसे समय में जब रेखा की तबीयत बिगड़ी तब सेंटर के डॉक्टरों ने उसे तत्काल प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाने का सुझाव दिया। घर वालों ने कोविड सेंटर में होने की दुहाई देकर डॉक्टरों को ही कुछ करने की गुहार लगाई, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं किया। रेखा ना तो दूसरे हॉस्पिटल भेजी गई, ना उसे बेहतर इलाज मिला, जिससे उसकी मौत हो गई। भारतीय मराठा महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष Bansi Doke ने इसे चिकित्सकों का अपराध बताते हुए मनपा आयुक्त को शिकायत दी है और डॉक्टरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है।
कि एक लेडी पेशेंट कोविड पॉजिटिव थी, वो नवी मुंबई महानगर पालिका के एग्जीबिशन कोविड सेंटर में एडमिट हुई थी। उनके दोनों बच्चे, एक लड़का और एक लड़की, एक कोपरखैरना के कोविड सेंटर में एडमिट था लड़का और लड़की वो लेडीज़ के साथ में एग्जीबिशन सेंटर में एडमिट। जबकि वो लेडीज़ की तबीयत एकदम ख़राब हो गई, तभी वहाँ के डॉक्टरों ने वो उसके लड़की को और उसके लड़के को फ़ोन करके बार बार बोलने को चालू किया कि आपकी मम्मी को यहाँ से कहीं और शिफ्ट कर दो। अभी अगर घर में कोई है नहीं है, उनका चौथा आदमी है ही नहीं कोई घर पे, तो वो लेडीज को कौन उठा के लेके जाएगा, कौन कहाँ शिफ्ट करेगा, कौन उसका जिम्मेदारी लेगा। इसके लिए मैंने महानगर पालिका आयुक्त माननीय बांगर साहब को एक भारतीय मराठा महासंघ के माध्यम से एक आवेदन निवेदन दिया है कि ऐसे अगर डॉक्टर्स हैं जो किसी मरीज को इसी हालात में अगर उठा के लेके जाओ बोलते हैं, उनको परेशान करते हैं, ऐसे डॉक्टरों के ऊपर बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। इसके आगे ये तो लेडीज की एक ये लेडीज का तो देहांत हो गया, लेकिन इसके आगे कहीं ऐसे गरीब मरीज की मरीज का देहांत नहीं होना चाहिए, किसी को परेशानी नहीं होनी। तो गोलब करके कोई है, डॉक्टर यादव है और डॉक्टर माने करके। मैंने हमने ये पेपर में जो निवेदन दिया है वो निवेदन में साफ साफ उनके नाम लिखे हैं और आयुक्त साहब से हमें पूरी खातरी है कि वो डॉक्टरों के खिलाफ पक्का उनके अगेंस्ट कोई ना कोई एक्शन ले लेंगे।
बचत गट की एक महिला लेडी है, बचत गट छोड़ दो लेकिन एक लेडी है करके हम लोग आगे आए हैं। वो लोग घर से मेरे को बार बार फ़ोन कर रहे थे, कुछ तो मैडम कर दीजिए, मेरी मम्मी को यहाँ से निकालने के लिए बोल रहे हैं। लेकिन जब भी मैंने किया डॉक्टर से बात करने का मेरे को, तो डॉक्टर ने मेरे साथ बात नहीं की। उन्होंने बोला इनको इधर बुलाओ। तो बार बार उनको एक्चुअली दोनों भी बेटी और बेटा कोविड में सीरियस थे। वो बोल रहे हैं हमारा चौथा आदमी कोई नहीं है, तो हम लोग इसको मम्मी को लेके कहाँ जाएंगे। तो भी इनको तीन दिन सताया गया। ये डॉक्टर के जो नाम है, डॉक्टर घोलप करके है, डॉक्टर यादव और डॉक्टर माने करके है। तो तभी मैंने हमारे मराठा महासंघ के महाराष्ट्र के अध्यक्ष डोके जी साहब है, उनको मैंने ये सब बात बताई और हम लोग ने आयुक्त साहब को मिलने का जो आ, लेटर लेके हम लोग आयुक्त साहब को मिलने के लिए आए। अभी वो उन्होंने बोला है कि कुछ ना कुछ इसके ऊपर एक्शन ले ले लेंगे। सपोज नहीं उन्होंने ले ली तो हम लोग आंदोलन छेड़ लेंगे।
बताना जरूरी है कि कोरोना महामारी से लोगों की जान बचाने जहां राज्य की उद्धव सरकार लगातार प्रयास कर रही है और मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर दिन रात सुविधा जुटाने में लगे हैं, वहीं उनके डॉक्टर हैवानों की भूमिका निभाकर मनपा की मिट्टी पलीत करने में जुटे हैं। रेखा येल्ले की मौत इसका सबूत देती है। मराठा महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष Bansi Doke ने कहा कि यह मनुष्य वध है, इसलिए डॉक्टर माने, डॉक्टर घोलप और डॉक्टर यादव के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज होना चाहिए। डोके ने यह भी चेतावनी दी कि यदि डॉक्टरों पर उचित कार्रवाई नहीं हुई तो उनके खिलाफ आंदोलन करेंगे।
और राज्य के सभी यंत्रणा किसी की जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ के जो लोकल डॉक्टर्स हैं अगर किसी की जान लेते हैं तो उनके ऊपर मनुष्यवध का गुनाह दाखिल होना चाहिए। सर साहब ने हमको आश्वासन दिया है कि ऐसे कोई भी डॉक्टर हो जो ऐसे रुग्ण के साथ बिहेव करते हैं, ऐसे लोगों को बिल्कुल माफ़ नहीं किया जाएगा, उनके ऊपर एक्शन ली जाएगी। जिनके नाम हमने लिए उन डॉक्टरों के ऊपर अगर कार्रवाई नहीं होगी तो हमारा भारतीय मराठा महासंघ रास्ते पे आएगा और एक बड़ा आंदोलन छेड़ेगा, जिसकी वजह से उनके ऊपर एक्शन लेना ही पड़ेगा।
Bureau report, T V one India.